तो जैसा कि दोस्तों आपको याद ही होगा, पिछली वीडियो में अपने प्यारे Rope Hero ने बैड सेंटा को बड़ी मेहनत करके जेल से बाहर निकाला था और इसके बाद अपने Rope Hero vice town की खतरनाक वाली पुलिस ने अपने प्यारे से Rope Hero को पकड़वाने के लिए पूरे एक करोड़ का इनाम रख दिया था। और इसी बात का फायदा उठाते हुए हमारे प्यारे टिप्सन दादा ने मौके पर चौका लगाया और Rope Hero को जेल में पहुंचाया। और अब आगे। ओए माँ,
ओए चुन्नी लाल जाकर डंडा लिया,
डंडे का क्या करोगे?
तुझे पेलेंगे टपाटप टपाटप।
ओ आ ई ओ आ आउच। ओ तेरी की दोस्तों, पुलिस वालों ने तो मेरी बहुत ही ज्यादा पिटाई कर दी रे बाबा। अब तो मैं इस जेल से लगता है कभी भी बाहर ही नहीं निकल पाऊंगा। दोस्तों अगर आप चाहते हो कि मैं आज इस जेल से बाहर निकलूं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो ना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करेगा। तो चलो जल्दी से आज की वीडियो में और आगे चलती है। गाइस आप तो देख ही सकते हो कि ये जेल अब पहले से भी बहुत ही ज्यादा स्ट्रोंग हो गई है। अब तो ये जेल चारों तरफ से लोहे जैसी मजबूत हो गई है, इसलिए हम इसकी विंडो को भी तोड़ के बाहर नहीं जा सकते। लेकिन मुझको तो यहाँ से बाहर जाना ही होगा, क्योंकि बाहर टिप्सन दादा रोड पर खड़े होकर पूरे एक करोड़ रुपए के साथ मजे कर रहे होंगे। तो मैं यहाँ से बाहर कैसे जाऊं, कैसे जाऊं, क्या करूं? ओ तेरी की ये क्या पड़ा है? ओहो, हमको तो मिल गई कैंडी स्टिक, लेकिन ये यहाँ पर कैसे आई होगी? हाँ, मुझको लगता है जो मेरे से पहले बैड सेंटा यहाँ पर बंद था ना, ये कैंडी स्टिक उसी की यहीं पर रह गई है। दोस्तों वैसे मैं इस कैंडी स्टिक का क्या करूं? हाँ दोस्तों मैं जल्दी से इस कैंडी स्टिक को कहीं छुपा देता हूं, वरना ऐसा ना हो कि पुलिस वाले आकर इसी कैंडी स्टिक से मेरी दे टनाटन दे टनाटन पिटाई कर दें। अरे लेकिन अगर पुलिस वालों के यहाँ आने से पहले ही मैं यहाँ से बाहर भाग जाऊं तो कैसा रहेगा? बहुत अच्छा रहेगा। दे हैया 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 हू। ओहो दोस्तों इस जेल को तोड़ना तो बहुत ही मुश्किल है, लेकिन मैं हार नहीं मानूंगा। हैया हैया हू। और देखो ये जेल तो टूट गई और मैं आ गया हूं इससे बाहर। दोस्तों बाहर आकर तो बहुत ही खुला खुला महसूस हो रहा है। तो चलो अब जल्दी से यहां से भाग चलती हैं। मगर एक सेकंड, ये कैसी आवाज आ रही है?
ओए चुन्नी लाल डंडे ले आ, क्योंकि Rope Hero को पीटने का वक्त हो गया है।
ओ तेरी सासू की, ये क्या दोस्तों, पुलिस वाले तो मुझको पीटने के बारे में सोच रहे हैं। मैं क्या करूं क्या करूं? हाँ ऐसा करता हूं, जल्दी से जेल के अंदर वापस जाकर छुप जाता हूं। और दोस्तों देखो बाहर तो रात भी होने वाली है और आज रात के अंधेरे में मैं Rope Hero यहाँ से रफू चक्कर हो जाऊंगा और फिर जाकर लूंगा टिप्सन दादा से बदला। तो चलो अभी तो रात होने में बहुत टाइम बाकी है, तब तक मैं सो जाता हूँ।
हेलो पुलिस वालों।
हेलो टिपसन बॉस, कैसे हो? एक करोड़ रुपए से मजे तो आ ही रहे होंगे।
मेरे एक करोड़ की बात छोड़ो और तुम अपना ध्यान रखो।
क्यों टिपसन बॉस, ऐसा क्या हो गया?
अरे तुमने जिसको पकड़ा है वो Rope Hero है, वो सबकी पकड़ पकड़ कर पुंगी बजाने में माहिर है।
टिपसन दादा, जो एक बार हमारी पकड़ में आ जाए उसका बचना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन होता है।
ओए चुन्नी लाल के बच्चे, मेरी बात को कान खोल कर सुन।
हाँ खोल लिए, जल्दी बोलो।
अगर Rope Hero के गुस्से से वाइस टाउन को बचाना चाहते हो तो उसको यहाँ से हटाकर कहीं और शिफ्ट कर दो।
ओके टिपसन दादा, आप टेंशन मत लो। आजा चुन्नी लाल, जल्दी से दो दो हाथ लगा और Rope Hero को यहाँ से उठा।
ओ भाई क्या मस्त नींद आई। चलो अब जल्दी से इस जेल को तोड़कर बाहर निकले हैं। ये मैं कौन सी जेल में आ गया दोस्तों? मैं तो वाइस टाउन की छोटी सी जेल में बंद था, लेकिन ये तो बहुत ही बड़ी जेल है। और आप कौन हो भाई साहब?
ओहो, हम अंग्रेजों के जमाने के जेलर है।
अरे जेलर अंकल, लेकिन मैं यहाँ इस नई जेल में कैसे आ गया?
तुम पे बहुत बड़ा इनाम था, इसलिए तुमको बहुत बड़ी वाली जेल में लाया गया है। खुश हो जाओ।
ए, इसमें खुश होने की कौन सी बात है?
अरे खुश होने की ही तो बात है, क्योंकि अब से यही तुम्हारा घर है और ये हट्टे कट्टे मुस्टंडे पुलिस वाले तुम्हारा खूब बराबर ध्यान रखेंगे, क्योंकि हम अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं।
अरे आप जेलर हो तो ठीक है, लेकिन मेरा इस जेल में क्या काम? दोस्तों ये तो मैं नई मुसीबत में फंस गया। उस वाइस टाउन की जेल से तो मैं बड़ी आसानी से बाहर निकल सकता था, लेकिन मुझको लगता है यहाँ से बाहर निकलना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है। लेकिन आपका प्यारा Rope Hero हार नहीं मानेगा। तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो कि हमारा प्यारा Rope Hero इस जेल से कैसे बाहर निकलेगा, तो उसके लिए जल्दी से वीडियो को कर दो लाइक और आप कमेंट बॉक्स में Rope Hero को सजेशन भी दो कि Rope Hero इस जेल से कैसे बाहर निकले। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से स्क्रीन के लेफ्ट साइड में दिख रहे चैनल के लोगो को दबाकर सब्सक्राइब कर लो, जिससे आप जीडी फैमिली का हिस्सा बन जाओ और ऐसी ऐसी अनोखी वीडियो हर रोज देख पाओ। तो ओके गाइस, अब हम आज की वीडियो को जल्दी से खत्म करते हैं। Tata bye bye, love you सभी को।